जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड bankNIFTY में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से जो आज के दिन वॉलेटिलिटी हम लोग को देखने को मिली। फर्स्ट हाफ में निफ्टी का अंडर परफॉर्मेंस, bankNIFTY का आउट परफॉर्मेंस और डेढ़ बजे के बाद एक्सपायरी की वजह से bankNIFTY को जो है एक रेंज में पकड़ के रखा और निफ्टी को जो है वो अपसाइड का मोमेंटम दिया। और पिछले लगभग अगर हम देखें तो पाँच से छः दिनों से एक ही रेंज में जो है वो निफ्टी की एक्सपायरी जो है मतलब एंड ऑफ डे जो है वो क्लोजिंग होती हुई दिखाई दे रही है। इंडिया विक्स, इंडिया और यूएस का जो विक्स है वो लगभग बराबर इस वक्त चल रहा है, क्योंकि अगर हम यूएस का विक्स देखते हैं तो वो भी बारह पॉइंट चार के आसपास है। जनवरी 2020 के बाद लोएस्ट लेवल पे जो है वो यूएस का विक्स चल रहा है, हमारा विक्स भी काफ़ी लो इस वक्त चल रहा है। तो इससे क्या हमें समझना चाहिए, आज यूएस की जो FED MEETING है उस पर क्या निष्कर्ष निकलेगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग ग्लोबल पर्सपेक्टिव की एक बार बात कर लेंगे। कल यूएस का जो है वो इन्फ्लेशन डेटा हमें आता हुआ दिखाई दिया। 3.1 परसेंटेज की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक्सपेक्टेशन थी, वो 3.1 परसेंटेज के आस जो है वो आया। जो मंथ ओवर मंथ बेसिस पे जो है वो फ्लैट इन्फ्लेशन रहने की एक्सपेक्टेशन थी, उससे एक टिक बढ़कर जो है हमें इन्फ्लेशन आता हुआ दिखाई दिया। आज producer price index PPI data जो है वो यूएस का आने वाला है, तो उसके ऊपर मार्केट की नज़र रहेगी। और रात को रेट जो है वो स्टेबल रहेंगे, इस बात की जो है लगभग कोई जो बोलता है ना शंका नहीं है इस वक्त बाजार को, क्योंकि जितने भी एक्सपर्ट्स और उनका जो एक सर्वे होता है यूएस का, वहाँ पे अगर हम देखें तो वहाँ पे कोई भी इस वक्त एक्सपर्ट जो है वो ये नहीं देख रहा है कि वहाँ पे हम लोगों को रेट में बढ़ोतरी जो है वो देखने को मिलेगी। तो वहाँ से कोई चिंता नहीं है। चिंता है कि जेरोम पॉवेल साहब क्या बोलते हैं वो। दूसरी एक चिंता जो सामने निकल के आ रही है कि किस तरीके से जो डॉट प्लॉट आएगा यूएस का, उसमें जो है FED MEETING के बाद जो डॉट प्लॉट आएगा उसमें रेट कट्स की बात कब तक रखेंगे, मतलब रेट कितने दिनों तक जो है वो हाई रखना चाहते हैं और कब उनके कट के बारे में सोचेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है आज यूएस में हम लोगों को फेस करनी होंगी। और I think ये इस साल के आखिरी क्यूज़ हैं, उसके बाद हो सकता है मार्केट जो है इतना लो विक्स पे इसलिए जा रहा है कि एक बार के लिए साइडवेज रेंज में फंस जाए दोबारा से। बट अगर हम देखें तो डेली चार्ट पे हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है कि मार्केट कोई रेंज ब्रेक करने के लिए नहीं जा रहा है। हायर लेवल्स पे अगर हम देखते हैं तो 21,030 से लेकर 50 एक बड़ा रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है और लोअर लेवल्स पे अगर हम देखें तो 20,850, 20,830 की ये जो रेंज है ये बड़े सपोर्ट की तरह एक्ट करती है। आज अगर हम इंट्राडे टाइम फ्रेम पे अगर देखते हैं, 15 मिनट टाइम फ्रेम मैं आपके लिए लगाता हूं, तो हम लोगों ने इस रेंज को तोड़ा, ठीक है, हम लोग नीचे भी गए, बट दिक्कत यह है कि बैंक निफ्टी ने जो है इस रेंज को नहीं तोड़ा और बैंक निफ्टी ने जो है हमारा जो फोर्टी सिक्स एट फिफ्टी से फोर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड की रेंज थी यहाँ पे सपोर्ट लिया और इस सपोर्ट लेने की वजह से जो है पूरे दिन हमने देखा कि बैंक निफ्टी ने जो है मार्केट को होल्ड करके रखा। एंड में जब लग रहा था एक बार के लिए कि बैंक निफ्टी ऊपर की साइड का एक मोमेंटम दे देगा, ब्रेकआउट दे देगा, एक अच्छा टारगेट दे देगा, तभी जो है मार्केट को जो है वो बैंकिंग शेयर्स में सेलिंग हमें आती हुई दिखाई दी। एक्सपायरी रिलेटेड मूव आप इसे बोल सकते हो। राइटर्स को बिल्कुल मूड नहीं था कि वो ऑप्शन बायर्स का आज पैसा जो है वो बनने दे, तो ये चीज़ हमें क्लियरली बाजार में दिखाई दी। अब कल के लिए हम क्या प्लान कर सकते हैं? देखिए, सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 93,000 से ज़्यादा हमारे ऑलरेडी मेंबर्स हैं। आप लोग का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट हमें मिल ही रहा है। आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में फ्री ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपडेट्स आपको दिए थे। बैंक निफ्टी के लिए थोड़ी बड़ी रेंज, सपोर्ट रेंज दी थी, एग्जैक्टली इसी सपोर्ट रेंज से घूमा। निफ्टी ने इस सपोर्ट रेंज को तोड़ा। इस सपोर्ट रेंज के नीचे जाने पर मैं उतना कॉन्फिडेंट नहीं था। मैंने आप लोगों को वीडियो जो है वो कमेंट भी लिख के दिया था कि seen a lot of down moves but this one seems very under confident move for the bears. इसका रीजन मेनली ये था कि डाउन जाते हुए मार्केट में हमें विक्स में कोई राइज देखने को नहीं मिल रहा था। वो मेरे लिए एक बड़ा सरप्राइजिंग फैक्टर जो है वो बन के आ रहा था। ये एक चीज़ थी। साथ ही में बैंक निफ्टी में जो स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग थी वो 12 बजे मैंने एक बार आपको बता दी थी कि कॉन्ट्रा डाटा बन रहा है। बैंक निफ्टी में पुट राइटिंग स्ट्रांग हो रही है, निफ्टी में कॉल राइटिंग स्ट्रांग हो रही है और ज़्यादातर लोग हमारा जो ग्रुप है उसमें पोल मैंने किया था और ज़्यादातर लोग कह रहे थे कि बैंक निफ्टी के पुट राइटर्स जीतेंगे। इन दी एंड उन बैंक निफ्टी के पुट राइटर्स की वजह से ही बाजार आज जो है वो होल्ड कर पाया है और एंड में जो है वो एक अच्छी क्लोजिंग भी हुई है। दूसरी एक अपडेट कि लोकसभा में जो सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है, ये एक जो है इसका इम्पैक्ट के बारे में काफ़ी लोग पूछ रहे थे। अभी तक अपार्ट फ्रॉम टीयर गैस कुछ भी ऐसा अनहोनी होती हुई यहाँ पे दिखाई नहीं दी है। तो अ, अ, अभी के लिए हम लोग इसके इम्पैक्ट को बिल्कुल न्यूट्रल रखेंगे। कोई अभी तक कोई जान माल की हानि होती हुई दिखाई नहीं दी है, तो ये एक सबसे अच्छी चीज़ है कि इसका अभी तक जो है कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट जो है हमें नहीं वो आ रहा है। But definitely it's a very big security breach और इसके ऊपर डेफिनेटली कार्रवाई होगी और आगे भी होनी चाहिए। अब हम कल के लिए प्लान कर लेते हैं। देखिए, कल निफ्टी की एक्सपायरी है। अगर हम ओवरऑल देखें डेली चार्ट पे आपको दिख रहा होगा कि हम लोग पाँच दिन से छः दिन से एक ही जगह जो है वो क्लोजिंग दे रहे हैं। तो देर इज़ अ प्रोबेबिलिटी कि आज भी हम लोग एक ही जगह क्लोज दें। Uh, मैंने आप लोगों को ला, लास्ट वीक बोला भी था कि पाँच छः हफ्ते से लगातार बढ़ रहा है, हो सकता है एक पॉज दे, हो सकता है एक जो है वो आ, आ, बड़ा जो है वो रेड कैंडल भी बना सकता है। तो दोनों पॉसिबिलिटी अभी भी बनी हुई है। तो हम इसे ट्रेड कैसे करेंगे? पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम हम लगाते हैं। आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखनी है, 21,030 से लेकर 21,050 ये आपके लिए एक बड़ा रेजिस्टेंस जो है वो है। ये रेंज जब टूटेगी ऊपर की साइड तब आपको बहुत अच्छा थ्रस्ट और ऊपर की साइड का मोमेंटम मिलेगा, जहां पे आप जो है एटलीस्ट इक्कीस हजार दो सौ तक की जगह जो है वो देख सकते हैं। यहां पे क्लियर कट हमें मिल जाएगा। डाउन साइड एक बार के लिए हम बीस हजार सात सौ पचास तक गए, बट ऑनेस्टली अगर आप मेरे से पूछो कल के लिए भी यही लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा, वो रहेगा twenty thousand eight hundred and fifty का। ट्वेंटी एट फिफ्टी अगर नीचे की साइड टूटता है तो हम लोगों को जो है वो एक बार के लिए डाउन मूव जो है वो देखने को मिल सकता है, जिसमें जो पहला लेवल मेरे लिए निकल के आएगा वो रहेगा अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास। यहाँ तक एक बार के लिए गैप फिलिंग जो है वो हो सकती है, तो इसके ऊपर हम लोग नज़र रखेंगे। अगर यूएस की वजह से कोई बड़ा गैप अप या गैप डाउन होता है उसकी अपडेट मैं आपको रात को या सुबह जो है वो टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो आप चिंता ना करें। बैंक निफ्टी की अब लोग यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी के लिए एक चीज़ क्लियर है, इसने बता दिया है कि इसकी रेंज जो है वो बहुत कॉम्पैक्ट हो चुकी है। अच्छी चीज़ क्या है, कल इसकी एक्सपायरी नहीं है तो ये घूमने के लिए इसके पास जगह ज़्यादा है, ठीक है। अब अनटिल और अनलेस यूएस में कोई जो है वो न्यूज़ की वजह से बड़ा मूव आता है, तो 47,200 और 46,850, 46,850 ये आपके लिए अब ना एक बड़े जो है वो लेवल्स होने चाहिए। ये रेंज जैसे ही टूटेगी तब ही आपको डायरेक्शनल कॉल लेना, वरना ये मार्केट जो है आपको फंसाएगा। ऑप्शन राइटर्स के लिए अभी ये बना हुआ है 47,200, 46,850 ये रेंज टूटेगी तभी हम कोई डायरेक्शनल कॉल लेंगे, अदरवाइज अवॉइड अभी हम करेंगे बैंक निफ्टी को। इस रेंज के टूटने पर क्या करना है, सिंपल है, इस रेंज के टूटने पर 300 पॉइंट ऊपर ये हमारा पहला टारगेट होगा अराउंड 47,550 का, ठीक है, 47,550 का। डाउनसाइड अगर हम देखें, डाउनसाइड में भी मेरे को जो है अच्छा खासा टारगेट दिखाई दे रहा है, वो हमें लेके जाएगा 46,450 तक। तो रेंज जिधर भी टूटे 300 से 400 पॉइंट आपको बहुत आराम से मिल जाएंगे। तो इस चीज को हम लोग प्ले करने वाले हैं। ये रेंज टूटने का वेट करिए, या फिर गैप अप या गैप डाउन में अगर ऊपर नीचे कहीं पे ओपन होता है तो जैसे हम प्ले करते हैं, मान लीजिए 46,850 के नीचे कहीं पे यहाँ पे ओपन हुआ तो हम वेट क्या करेंगे, या तो प्राइस एक्शन बनाए इस तरीके का, ठीक है, और इस लो को ब्रेक करे तो इस हाई का स्टॉप लॉस लगा के हम शॉर्ट कर सकते हैं, पहला प्लान। दूसरा प्लान क्या होगा, मान लीजिए इधर कहीं ओपन होता है 46,700 के आसपास, ऊपर जाता है 46,850 से रेजिस्टेंस लेके फिर लो को ब्रेक करता है, डे ऑफ लो को, तब हम इसका जो है वो एसएल लगा के यहाँ पे जो है वो शॉर्ट कर सकते हैं। तो मल्टीपल तरीके हैं जिसकी वजह से हम प्राइस एक्शन को प्ले कर सकते हैं। बट डेफिनेटली आज का दिन निफ्टी ट्रेडर्स के लिए बहुत ज़्यादा बेटर था कंपेयर टू bank निफ्टी, क्योंकि एक्सपायरी में भी बहुत ज़्यादा जो है इन्होंने मार्केट को पकड़ के रखा आज के दिन। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।